गटना करम के अनुसार यह यान यह इस यान से S200 स्ट्रपोन बूस्टर्स को सफल तबूर और पिठख कर दिया गया है यह काम सपरेशन मोटर्स की मदद से किया जाता है इसके बाद L110 करण लोगपर आधारेट और विकास इंजिन के साथ यह चरन समाने निशभादं करता हुआ अपने अदिश कख्शा के और बढ़ रहा है अब यान जल्वादन स्ट्रपोन बढ़र्स के अंतरगत है L110 state performance normal अब यान अब यान यहां पेलोड पेरिंग को प्रिथा कर दिया गया है यहां से क्योंकि यहां अब 114.8 km की उचाहिए प्राप्त कर चुका है इस चरण का कुल प्रजोलन काल 200 सेंड होता है और इस दौरान यह करीब 1100 किलोन्यूटन का अप्रणो दूर्पन द करता है गया तो हैं प्री प्री में प्राप्त करते चुकाहिए चाहla एंधु प्राप्त का यह ल थदी शिलोच्वस की ल मश्रत करते। इस ड्रीजिदि ड़ासे। 4.18 Km That is, 250 Km every मिनेट यल वंटन स्टेट पर्फॉरमंस नॉर्माल अल्वी अप्री एंपोर रॉक्रिट का दुटिये चरंट कुनता सामाने निश्पादन करते हुए इस चरंट में कुल 113 टन के तरल नौदब भहे जाते हैं अगला चरंट C25 प्रज्वलन भावी है 5个 मंट 6 9 सबस्क्राइब चल्ड पर जर्फॉरं दएक वावे स्टत्थ पायद ध्रॉर्ड द्यूर्ड कैल्स थेप्रफ reckless अनगी जा के ति मत्तर पर्फॉर्ड Ges डिक दूरक क्दोवल इसके प्रजुलन के साथ ही तालियों की गडगरावाट से गूर जुठा है मिशिन निया तरनकक्ष 3PHRN C25 वर्तमान में प्रणो दुतन कर रहा है पूर्नता सामान्य सभी तंत्र पूर्नता सामान्य है 118 kdN thrust in vacuum is what will stage develops with its 28.6 tons propylene combination of liquid hydrogen and liquid oxygen present altitude is good performance normal प्रतियर और यह अंतिम चरण है CYANG C25 यह क्राया अंजर कहाधारी चरण है जिसमें liquid hydrogen, liquid oxygen का इस्तमाल होता है इसमें कुल अठाइस टन का क्राया इंधन पूरी सुरक्षा तफा साथ धानी के साथ हरा जाता है इस चरण में 186 kN का प्रणोदुत्वन होता है और यह अगरी 640 सेकंड तक प्रचले तरहेगा इसमें दिशा नियंदरन के लिए इंजिन जिम्बल का इस्तमाल किया जाता है क्राया अंधन का विशिष्ट आभी 746 सेकंड के करीब होता है तक लुटेर अस यह जाता है चरंदी अजिए अधन टीटोड उप हुप हुप हुए क्यों उआ सेकंड के लिए 847 सेकंड दिया नहीं तका प्रण लोटेशं आपके लिएट्वेलोशन प्रण सर्ण चाहमें जहांजे मॉनिटर कर रहा है कि क्या का प्रोसेस चल रहा है चैंद्रियान का क्रियो स्टेज पर्पॉमें बाष्टो पे लोड के बारे में जानकारी देते हैं लेंडर मोड्यूल से कई दाज्यानिक प्रयोगों के लिए पे लोज दगाए गाए हैं India's prestigious lunar landing spacecraft Chandrayaan-3 moving closer to its intended injection spot in the orbit the propulsion module provides propulsion for earth-bound maneuvers, trans-lunar injection and moon-bound orbits it also has a payload to study the spectral and polarimetric measurements of earth and lunar orbit the abbreviated name of the payload is SHAPE among the payloads of the lander module the following are included a land wave probe called Rambha to measure the near surface plasma density that is the density of ions and electrons and its changes with time the second payload is Chandra's surface thermophysical experiment or chase to measure thermal properties of lunar surface near polar regions to measure the specificity around landing site and alienating the structure of the lunar crust and mantle payload ISL IASA is there the rover after its descent will further scientific study objectives through its own payloads for better understanding of chemical and mineralogical composition of lunar surface LIBS or laser induced breakdown spectroscope is included another payload is the alpha particle X-ray spectrometer Lander module Lander module Lander module प्रेज्ट कर सकेगा और रोवर को बाहर लाने के लिए और संचार सुविदाय बदान करने के लिए सक्षम होगा चंद्रयान 3 के लेंड़ और रोवर में कुल 6 नित बाहर हैं यह चंद्रमा की सता के पास प्लाज्मा के घनत्यों तथा समय के साथ बदलाव कामापन करेगा इसके बाद चंद्रा सर्फेस थर्मो फिजिकल एक्सपरिमेंट चंद्रमा के दुरुगी सता के आसपास की थर्मल प्रॉपर्टीज कामापन करेगा इंस्ट्रुमेंट पॉर लिएनर सिस्निक एक्टिविटी लैंडिंग साइट के आसपास के इक्षेतर के में भुकम जैसी गत्यवीदियों का पता लगाएगा रूबर में चंद्रमा की सता के तत्वात्मक विशलेशन के लिए दे जारेंगे रिटान स्पेक्ट्रोस को और अल्पा पार्टिकल एक्सरे स्पेक्ट्रोस को इसका इस्तमाल किया जा रहा है एक बहुत ही दिल्चस्प विज्ञानिक निद्भार है शेप स्पेक्ट्रोपोलरिमेट्री और अबिटेबल प्लैनेट अर्ट जो की चंद्रमा से प्रित्वी से परावर्तित नियर इंफ्रारेट किरनों का विशलेशन दूसरे जीवन सहायत ग्रहों को खोजने में मदद करेगा वर्तमान में C25 एंजिन कार्यारत है और पूर्णतर सामान्य प्रदेशन कर रहा है अब हम प्रमोचन से 700 सेकेंड की दूरी पर आ चुके हैं सापेक्ष्पती 6.5 किलोग इंटर पती सेकेंड उचाही 119 किलोमेटर झgen islands में 169 किलो गुए सब्सकत्र इंट में 59 किलोग उझादर ₩ 6.7 किलोग एक वान के उचेए प्रहां से सक्राइब स् depth रूर्तों प्रूर्णत्र स स्वेयस घ्र्म थर भाँजित हैं सबस्ते किलोग पर र chickens एफंड़ निए प्र प्राइ बोल्को्र को मारि हुए प्राइ गड्यूने कर में की खऊय Tanggeny आंसently बुजओत कई दो आक सब्समाइ पहु बादासरा प्राइ्मा Great आंसलोग हाए ऑना एक करशोग हो रू ci Market प्रॉerry आंसे क मॉल खार फ्रॉ energy astronomy बालेखक सभी प्रोस्राइट अफुर्टस भी अजली जारहा हैुशलीय तालियू का गडगड़ाः हो रहा है। लेजर अभिलोफलर सेंसर लेगिशन टृटर अप्रेश कर अप्रिकलोंने है। बालेख सबीन एक अप्रिकलों के खात्र अमने सब्सक्र जालिय। प्वार्टमान में हम प्रोमोचन से 817 सेकेंड की दूरी पर आचुके हैं करीब 950 सेकेंड पर तृती चरंड क्लायोजनिक इंजिन को सट आफ कर दिया जाएगा और उचित अभिवरित भी प्राप्त कर चंद्रयान 3 को यहां से प्रितफ कर दिया जाएगा दर्मी भी है उमस भी है लेकिन आप देखिये सब चंद्रयान 3 को LVN 3 M4 दोरा इलिप्टिकल पार्किंग औरबर्ट में लांच करने के पश्चाद 170 किलोमेटर की परिजी पर प्रमयाव पांच बार में वरी प्रामा लिया जाएगा चंद्रयान 3 का पांच भी बार में यह प्रित्वी से चंद्रमा की हो सर्थान करेगा जिसे हम युने ट्रांस्टा से रहे जानते हैं पर पांच अगस 2023 को यह चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश करेगा और पर क्रमयशल पांच महरन मनेवरिंग के पर चंद्रमा की 100 km की व्रित्वा का पक्षा में स्थापित हो जाएगा यहाँ यह उचत समय और अम्रित्वी में लेंडर मोडियोल को प्रित्व करेगा और तेईस अक्टोबर गौदार तेईस को चंद्रमा की सथा पर रैनिंगी प्रक्रिया शुरू की जाएगी 15 minutes We have come close to 900 seconds after the launch currently the C25 stage is thrusting current relative velocity is 9.29 लोगन की आस पर शुरू का असफलता के बाद इसमें और जियों कोशिशनों में हम देखेंगे प्रितिये चरण LVM3 M4 rocket का चंद्रयान को उदिष्ट कक्षा योग ले जा रहा है और अदिष्ट खक्षा प्राप्त होते ही और सुचित अभी प्राप्त होते ही चंद्रयान 3 को अंटक्षेपित कर दिया जाएगा अब यह रितिष्ट की गई चंद्रयान 3 को उदिष्ट खक्षा प्राप्त कर ली गई गई है चंद्रयान 3 को सफाथत पूरवा कंटक्षेपित कर दिया गया है इलिटिकल कारफिगर उब जूए चंद्रयान 3 को उदिफेन अप्राप्त होते है और शेत्विट जो कमी चंद्रयान 2 में रागया था उसको अरता को उसके थाप बारे जो सकस्पुल लाउन्च हो गया अग इस विशन के बारे में हम अगे थेखने वाले को सभी को बहुत बहुत बादाई लेते हैं भी साइन ओगा नवड़ा बीजसरी थाओे दो बारे में अविशन के थाऑट्स लुड़ता बारे में अगे थाप लादा बीजसरी थाप लागया थाफज जाता हैं